जै स्रीकिष्णा फ्रेंड्स वेरकम तो राधा कुष्णी किचन बहुत राधा और आज आपको लेकर जाने आलो मेरे गाहों में और वहाँ पे मैंने गाट मिलकिंग किये और यह न्यू गाट ली थी हमने उसकी गाट मिलकिंग किये और बहुत सारे ऐसे मुमेंट है जो आप बहुत पसंद आएंगे तो चलो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं हलो माय यूट्यूब फैमिली कैसे आप सब आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे और करोना से बचने के लिए सनिटाइजर मास्क और सोशल डिस्टन्स बिलकुल बनाए रखना क्यूंकि हमारे स सब्सक्राइजर में फिर से करोना बहुत जादा बढ़ गाए इसलिए लोगडाउन की तैयारिया शुरू है यदि हम लोग करोना से बचने के लिए सुरक्षित उपाय करते रहेंगे तो लोगडाउन से बचना बचना बच जाएंगे इसलिए आप दहन रखना और आज हम स सूगाई है और यह बहुत परिशान करती है और इसमें इसमें खुर्पा चलना दितर बहुत मुश्किल होता है। आप कर रिते को एक WAY किमें चोटे चोटे नाजुब से हैं और इसमें कामकरना यह सकर्णा पाड़ा होता है फिर चांती इनै निकाला आ४कर्ट यह थरो उ इसका मिल्किंग हम दिखाएंगे लेकिन ये बहुत टेड़ी गौट मिली हमें यो दिखने को तो बहुत स्मार्ट है अच्छी है उसके बच्चे भी बहुत प्यारे है लेकिन इसके हरकते बहुत छैतानी है और इसे मिल्किंग करना इसकी मतलब नाक में दम कर देती है और सब कर रहे हुग कि मिलकिंग नहीं कर सकते हैं कि एसको आप कर गोड़िक में यहाँ से दूसरे होग लाइ znaczy विल्हिशन नहीं यहां दाल है कि लेहां के घुमा गातरा झाली यहां मालिक से पूछा हमने तो भी इसी तरह से बोल रहा था कि यह ऐसी थी इसलिए हमने बेज दी आप आप इसे ठीक कर दो तो कोई बात ने हम इसे संबाल लेंगे अच्छे से और अभी इसको लेकर जा रहे वापे पेड़ के नीचे इसे बान कर फिर इसकी मिल्किंग करेंगे ल फिर उसके बच्चे को भी छोड़ा हमने क्योंकि वो जब साथ होते हैं तो अच्छे रहते हैं नहीं तो बहुत चिलाते हैं वो भी और यह चोटो भी आगा है फिर पीचे-पीचे मेरे और यहां पर सब अभी छुटिया है तो सब बच्चे बहुत चारा खेलते हैं और और आप मैंने विसका पेर पकड़ लिया अब याभी मिल्किंग करेंगे स्टार्ट और आप रियल मिल्किंग की साथ सुनिए और किष्णा भी आ गया क्योंकि वो मुझे बुला रहा था आई आनी की मा होती है मदर होती है हमारे महारास्टा में मुमिक को आई बोलते हैं औ और वो मुझे बुला रहा था कि आई मुझे उसके फ्रेड ने से मारा था तो उसे दाखने के लिए चलो तुम और प्राब्लम को स्वाल करो बच्चे खेल दे तो चोटी-चोटी सी बाते पर आन बन हो जाती है और फिर बड़ों के साथ मिलके उसे स्वाल कर देते हैं फिर कि अजए Sultanwoda गो है चाह आते हैं घा कि उसका कि आः जए कर दो देते हैं स्कार कि जएक चाल है NAS यह सांन आतामा मुझे बच़कि आते हैं कि उसले हैं कि कि आंऌते कि ये स्वान कर देज़ हैं कि आंदा डो कि इvenge और अ Journal का मुझे हैं और थोड़ी से मिल्किंग करने के बाद देखो इसने दूद चुरा लिया और इतने आडियल है कि ये आपने बुच्चो पीने नहीं देती और फिर से इसने मुझे परेशान करना शुरू किया और आइसे गुमाती है और दुसरों बहुत लोगों को गिरा भी चुकी इसे रसी में लपेट जाते हैं हमारा पैर तो फिर वो भूमती रहती है तो हमें गिरा देती है और ये बहुत मुश्किल होता है चोटी सी लग रही है लेकिन दाज बहुत टेड़े ले इसका पर अटक गया इसलिए यह रुख गई और फिर से मैं इसे पकड़ लिया लेकिन इसका पर जादा देर अटक करें ना अच्छा नहीं है इसलिए मैं इसका पर निकाल दिया और फिर मिलकिंग स्टार्ट करेंगी और देखो फिर से दूद चुरा ली है और फिर इसे थपता पाने के पाद फिर से मिल्किंग रिलीस करती है और फिर हम मिल्किंग करते हैं इसके बच्चे दिन बर खुले रहते हैं लेकिन ये बिल्कुल भी पास ने आने देती और पीने भी ने देती देखो भाग गई फिर स और ये ये भी उसी की बेहन है ये भी इसी है लेकिन क्या करें थोड़ा सा दूद तो निकालना है पड़ता है और इनके बच्चे भी बड़े हो चुके है तो दूद रहता है पर ये निकालने नहीं देती बहुत परेशान करती है और गाट का दूद सहत के लिए बहुत अच् करती हूँ क्योंकि सब दूद की अपने अपनी खासियत होती है इसलिए और यह जो गोट होती है यह बहुत चालाक ओती है जब भी मिल्किंग करने जाते हैं तो फटाख से दूद को चुरा लेते हैं और गाइप कर देते पुरा धूद northern फिर थपतपाने के बाद हो तोड़ा-थोड़ा दूदinner रिलीज होता है फिर हम मिल्किंग करते हैं तो फिर भी ऐसे करती है पता नहीं इनके पास एक केसी आदा है जो मिल्क को गाइब कर दी और फिर रिलीज भी हो जाता है फिर गाइब करती है फिर रिलीज हो जाता है ऐसा चलता रहता है और मुझे बहुत सारे कमेंट आये थे कि सर्जिकल ग्लोज यूज करके मिल्किंग करो तो इसलिए सर्जिकल ग्लोज यूज करके मैंने मिल्किंग किये पर हमारा छोटू भी आ गया है और ये बहुत उसको जो भी मैं जहां भी रहती हूँ पिछे पिछे आ जाता है बहुत प्यारा सा क्यूट सा है और इतना छोटा सा होगे सब बच्चों का डौह नहीं है बिलकुल इसके आगे कोई नहीं जाता ये सब की उसकी बात माननी है बहुत मानने झाल। से हनग का भी वे घल जुक। कि इसके नकरे जहलते हुए मैंने इसकी कर ली और आभी उसको वहाँ पेड़ से फिर से यहाँ पर लाकर लाना होगा क्योंकि उसकी जगह यही है लेकिन वह एक साथ सब गौट के साथ मिल्किंग करने नहीं देती इसलिए उसको साइड में लेके गए थे फिर वापस आया और किशना देखो यह उसके बच्चे को यह दाल है जो दूप में रखी थी उसे कीड़ा लग गया था तो इसलिए और यह उसे खिला रहा है देखो कैसे बच्चे होते हैं ना उसे बिल्कुल पी समझ मेंने आता वो खा रहे है तो खाने दे रहा है फिर भाबी वो सब लड़के चाया और उसे साइड में रख देंगे अभी और अभी इसको बान देते हैं उसकी जगह पे जाते टाइम में उसने ऐसा किया तो मुझे भगाते भगाते ले गई और यह आईसी है इसलिए यह सब थोड़ा सा गुसा भी आता है और प्यार भी आता है क्योंकि दिखने में ब भूबी बिल्कुल नहीं आती तो इसलिए यह अच्छी लगती है सबको इसके बच्चे भी बहुत प्यारे प्यारे हैं अब देखो यहां पर गुरूप में लाके फिर समय ने उसको बान दिया और अब यहां पर उसको कुछ खाने के लिए डाल देंगे ताकि वह अच्छे से रहे यहां पर और हम लोगों ने और एक यह नया बक्राबी लिया है और इसको नजर ना लगे इसलिए उसको कवडियों की माला लग उसके गले में डाली है बहुत प्यारे सी माला है हो और यह भी बहुत मस्ते है और देखो कैसे दिख रहा है मज़े से और आब यह सर्जिक को इसलिए आप मोटर चालूए अभी और यहां से पाइपलाइन से पानी जा रहा है तो मैंने यही पर ग्लोस को निकाल फेका और यही पर हाथ तरदो के अभी हमारी वीडियो आज की यही पर खितम हो जाती है यही आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हो तो प्लीज ला अच्छे अच्छे लादे he